दोस्तो शॉटकट किसे पसंद नहीं होता है फिर वो ट्रैपिक से बच के निकलने के लिए लिया गया शॉटकट हो या फिर लाइप में सक्सेस होने के लिए लिया गया शॉटकट अगर आप एक computer operator हो तो आपको पसंद है keyboard वाले शॉटकट जिया दोस्तो वैसे keyboard के शॉटकट तो आपने धेर सारे सुनी होंगे control के साथ, alt के साथ, shift के साथ लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूँ माउस का शॉटकट जिया आप कहोगे माउस में तो वही left button, right button और scroll button तीन ही तो होते उसमें कैसे शॉटकट बनेंगे keyboard और mouse के combination से धेर सारे शॉटकट बनते हैं जिया दोस्तों मैं आज आपको बताने रहा हूँ माउस के shortcut left, right और scroll button के साथ keyboard के combination कैसे होते प्रैक्टिकली बताऊंगा तो अगर आप interest दोड़े अपनी word की productivity बलाने के लिए माउस के साथ तो ये वीडियो end तर देखिए चलिए शुरू करते हैं देखिए यहाँ पर word document में मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मुझे इस paragraph में से अगर ये वाला sentence मुझे select करना है तो मैं ऐसे drag करके तो select कर सकता हूँ लेकिन मैं simply combination बता रहा हूँ तो control button प्रेस करके मैं अगर उसके उपर click करता हूँ तो sentence select हो रहा हूँ यही नहीं अगर मैं इस sentence पर control button प्रेस करके click करता हूँ तो यह second वाला sentence जहां से sentence टाट है जहां पर end हो रहा है वहां तो select होने वाला है तो यह control का पहला secret combination मैंने बता है तो चलिए मैं आगे बताता हूँ अगर कोई भी word पे आप double click करते हो तो word select होता है लेकिन अगर आप पूरे इस paragraph को select करना चाहते हो तो तीन बार click कीजिए जी है माउस का तीन बार अगर आप click करते हैं left button click मतलब आपको select button ही click करना है आपको तो यह पूरा paragraph select होता है तो यह तो आपको पता रहेगा लेकिन अगर alt के साथ आप paragraph को select करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ alt के साथ select करते हो तो इस तरह से आप यह selection कर सकते हैं क्योंकि generally अगर alt छोड़के आप select करते हो तो यह ऐसा यह पूरा line मतलब पूरा paragraph इस तरह से select ह होते जाता है आपको दिखाए दे रहा है एक एक सेंटेस से सिलेक्ट हो के नीचे ऐसा मतलब पूरा लाइन सिलेक्ट होता है लेकिन अगर अल्ट के साथ यहां पे मैं करसा रख रहा हूँ और अल्ट बटन प्रेस करो कीबोड पे और उसके साथ ड्रैक कर रहा हूँ तो यह सिलेक्शन आपको दिखाए दे रहा है हाँ पैरेग्राफ आप इसमें से सिलेक्ट कर सकते हैं तो अल्ट के साथ क्या कॉंबिनेशन यह मैंने बता है कंट्रोल के साथ क्लिक करने के बाद क्या कॉंबिनेशन यह भी आप को समझ मैं होगा तो अगर आप चाहते हैं इस sentence को जैसे मैंने इस sentence को control button press करके select किया है मैं चाहता हूँ यहां से cut हो जाए और नीचे आ जाए तो मैं control x और control v करता हूँ यह तो shortcut key is the keyboard की लेकिन mouse के साथ कैसे होगा इससे select किया है मैंने control के साथ अब simply मैं mouse नीचे लेक पूरा मैं तीन बार click करो यह तो यह paragraph select कर रहा हूँ और उसको बाद मैंने control button press किया और right click button press करना है control and right click का combination क्या दे रहा है, वहां से cut हो रहा है directly यहाँ पे paste हो रहा है, मतलब आपको यहाँ पे simply यह paragraph directly move हो रहा है, तो आपको यहाँ पे cut paste करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यह combination अगर आप जानते हो दोस्तो तो लेकिन अगर आप चाहते कि इसे copy paste करें, तो आपको करना क्या है, तो चलिए इस paragraph को पेले select करते हैं, paragraph select करने के लिए तीन बार click किजिए, paragraph select, that's simple उसके बाद आपको क्या करना है, control button press करना है, और इस paragraph को यहाँ पे drag करके रख देना है, इस तरह से, simply आपको दिखाए दे रहा है, क्या हो रहा है, copy हो रहा है यह cut कैसे होता है, drag कैसे करना है लेकिन left click से करना है, पहले जब move कर रहा था, तभी मैंने right click किया था, जैसे आपको फिसे मैं बता देता हूँ, यह paragraph जो है, मैंने select कर लिया, यह मुझे move करना है, नीचे रखना है directly bottom में, तो मैं इसे क्या करूँगा इसे select करूँगा, उसके बाद control बटन प्रेस करके यहाँ पे mouse लाके right click करूँगा नीचे रखके mouse लाके right click तो इस तरह से यह cut हो गया है, उपर से paragraph नीचे आगए, लेकिन इसका copy उपर भी चाहिए तो हमें करना क्या होगा, इसे select करना होगा और mouse का left button, मतलब प्रेस करना है, साथ में control भी प्रेस करना है और उपर लाके रख देना है, जहाँ पे विचे उसका copy आजागा, देखो नीचे भी है, उपर भी copy तो यह control के combination काफी amazing है, शायद आप नहीं जानते होगा, इसलिए मैंने आपके साथ share किये दोस्तों, साथ ही में मैं आपको बताओ कि कोई भी word को अगर आप select करते हो, और अगर आप यहाँ पे right click करके drag करते हो, जहाँ यहाँ पे मुझे रखना है, उसे right click करके drag करते हो, तो यहाँ पे आपको इस तरह से option मिलते हैं, इस options में होता क्या है, आप देख सकते है, यहाँ पे आ रहा है move, copy, link here, मतलब आप यहाँ पे link कर सकते है उसको, move कर सकते हो, copy और cancel भी कर सकते हैं, इस आया हुए dialog box को, तो फिलाल मैं move करता हूँ, तो move मतलब मुझे यहाँ पे cut, copy paste, फिल्से करने के ज़रूरत है नहीं है तो यह combination याद रखना है, करना क्या है, आपको बस simply इस word को select करना है, right click करके drag करना है right click करके drag, यहाँ पे कोई control हो गया है, नहीं फ्रेस करना है, right click करना है, right click से drag भी होता है यह भी आपको अभी पता चला होगा, शायद आपने इसे use नहीं किया होगा, इसलिए मैं आपके साथ यह share किया है दूस्तों तो चले मैंने control बताया, alt बताया, अभी shift से भी देखिए क्या होता है, shift के combination के साथ mouse कैसा होगा, अगर आपका cursor starting में है और आप shift प्रेस करके यहाँ पे click करते इस paragraph के ending में, तो आपको दिखाए दे रहा है, यह दोनों paragraph एक साथ select होगे तो आपको जो paragraph एक साथ select करने, बस shift hold down टरना है, उस paragraph के ending में जाके click करना है, लेकिन cursor रखना का आपके starting में रख देना है, cursor यहाँ पे starting में रखिए, फिर ending में cursor लाइए, इस तरह से click किजिए, shift बटम प्रेस करके, यह भी यहाँ पे combination आपको समझ में आवा दरस्तों अब आगे scroll bar की बारी, अभी scroll bar में मैंने बोला आपको कि आप up and down scroll करते हैं बस, आप and down scroll करते हैं यह आपको पता है, लेकिन आप scroll bar अगर hold करते हो और scroll करते हो तो आपको पता है, इस तरह से scroll होने वाला है, यहाँ पे आप scroll bar की speed, मतलब मैंने mouse drag नहीं किया है, बस scroll bar फ्रे इचे track करने के पाद छोड़ दो, फिर automatically वो scroll होते जाएगा, scroll bar का इसके अलावा और भी user जासे आप एक browser में जाते हो, और यहाँ पे एक नए tab अपने open किया है, आप चाहते हो कि यह tab close कर दे, तो बस scroll bar से इसके उपर click कर दे, that's it, वो tab close हो जाएगा, जी हाँ, scroll bar से उसके नए tab में open होगा, अगर आप mouse के left button से click करते हो, तो यह same tab में open होता है, लेकिन scroll bar से click करने से यह नए tab में open हो जाता है, इस तरह से, तो इस scroll bar का भी एक unique use आप कर सकते है, तो normally word document के अंदर आप scroll करते हो, तो अप and down scroll कर सकते है, तो आपको generally पता है, लेकिन आप अगर आप control button press करके scroll करते हो, कोई भी browser में, या फिर word document में, excel में, तो यह zoom in और zoom out होता है, शायद आपको यह पता रहेगा, control के साथ scroll bar का यह combination है, और बहुत सार लोग इसे use भी करते है, और मेरे excel के viewers है, हमेशा मेरे excel के वीडियो देखते हैं, तो उनको यह पहले से पता रहेगा, क्यों यहाँ पर double click कीजिए, title bar पर यह छोटा हो जाता है, और साथ में आप देख सकते हैं, पीछे बहुत सारे application open है, तो मैं चाहता हूँ, सभी पीछे के application minimize हो जाएं, तो मैं इस title bar को click करूँगा, और इसके उपर, इस title bar पर ध्यान दीजिए, title bar पर click करके mouse shake करूँगा, इस तर से, click and drag मतलब mouse click पकड़ के रखा है मैंने, और shake कर रहा हूँ, तो यहाँ पर पीछे के application सारे minimize हो रहे, पीछे shake कीजिए, यह maximize हो जाएंगे, यह एक interesting चीज है, और इस बात पर एक like जरूँगा, मैं आपको नई चीज सीखने मिली है, तो एक like तो कीजिए मरे वडियो को दो इस तरह से, आजाता है, mouse की settings यहाँ पर रहती है, mouse के settings में होता है, यहाँ पर important options जो pointer options में है, बाकी settings तो generally सब लोग जानते है, लेकिन यह settings को अब तक अपने use नहीं किया होगा, जैसी कि automatically move pointer to the default button in the dialog box, यह क्या करता है, मैं अगर आपको बता हो, इससे क्या होता है, मैं apply कर आपको तुरंट समझ भाएगा, automatically mouse pointer move कैसे हो रहा है, जैसी कि मैं यहाँ पर start पर click करो, मेरा mouse pointer कहाँ पर run पर, आप देख सकते हैं, यहाँ पर mouse pointer, जैसे मैं click करो, अभी mouse pointer कहाँ पर, okay पर आ चुका है, मतलब क्या हो चुका है, यहाँ पर setting में जारा जानी है, क्या है, मैं आपको फिल से दुबारा दिखा देता हूँ, इसमें क्या बोला है, automatically move the pointer to the default in the dialog box, default जो बटन रहेगा, उसके उपर जैसे okay पर action रहेगा, तो okay पर mouse pointer automatically चला जाएगा, आप देख सकते हैं, यहाँ पर suppose example में देता हूँ, mouse यहाँ पर मेरा click करो, तो automatically mouse कहाँ पर चला जा रहा दिखाए दे रहे हैं, यहाँ से ही आपको समझ माया होगा, यह mouse pointer automatically jump कैसे हो रहा है, तो यह भी एक settings है, mouse pointer के अंदर, और mouse pointer ढूणने के लिए, pointer options के अंदर, आपको यहाँ पर मिलता है, show location of pointer, when I press control key, जब मैं control key प्रेस करूँगा, तो apply कीजी, okay कीजी, अब देखिए, mouse pointer आ यहाँ पर रखाए, control button, control button प्रेस करते हैं, आपको mouse pointer इस तरह से action दिखाएगा, दोस्तो, तो इस तरह के mouse के अलग-लग secret combinations, जो मैंने आपके साथ share किए, इसे use कीजी अपने office में, दोस्तो, तो कैसे लगा दोस्तो, यह mouse का combination, definitely आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो आइक करना है, share भी करना है, साथ ही मैं चैनल पर नहीं, मैं मानों तो subscribe तो आपने कर लिया होगा, बेल एकों पर क्लिक करो, और comment लिखे मुझे बता दो कि भाई, कैसे लगा आज का topic, बिलते हैं अगले वीडियो के अंदर तब तक के लिए अपना खयाल रखिए, बाई बा अपने साथ स्क्राओी उपाइड